हेलो फ्रेंड्स, आज हम चटपटे मसाला मटर बनाने वाले हैं। मसाला मटर बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं। सर्दियों में मटर ईज़िली अवेलेबल होते हैं। तो चलिए इसकी रेसिपी हम देख लेते हैं किस तरीके से बनाना है।
अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड बटन को क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे न्यू वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें।
तो यहाँ पे चटपटे मसाला मटर बनाने के लिए मैंने अप्रॉक्स 250 ग्राम मटर ले लिए हैं। इनको पील करके अच्छे से वॉश कर लिया था। वॉश करके इनका पानी सारा निकाल दिया, छन्नी में डाल दिया था। अब हम इनको फ्राई करेंगे। तो फ्राई करने के लिए एक चम्मच ऑयल लिया है। जब ऑयल गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे आ, मटर। मटर को थोड़ी देर सिकने देंगे। मटर को आप हाई फ्लेम पे भी सेक सकते हो, मीडियम फ्लेम पे भी सेक सकते हो। इसको बनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, पाँच से सात मिनट में ये रेसिपी बन के तैयार हो जाएगी और बच्चों को बहुत पसंद आती है। तो आप बच्चों के लिए मटर को इस तरीके से फ्राई कर सकते हो। तो देखिए मैं इनको थोड़ा सा ढक के रख दूँगी। ढक मैं इसलिए रही हूँ क्योंकि आपको पता ही होगा कि मटर आ, वो मतलब उछलते हैं, तो इसलिए वो मतलब इधर उधर ना गिरें कढ़ाई से, इसलिए आप उनको थोड़ा सा पार्शली ढक दीजिए मतलब। तो देखिए अब यहाँ पे एक बार मैंने चला दिया था, अब इनको फिर से ढक के रख दूँगी दो मिनट के लिए। फिर दो मिनट बाद देखिए ये बहुत अच्छे से हो गए हैं। अब ये मतलब मटर इधर उधर जाने भी लगे, उचटने भी लगे हैं। तो हम क्या करेंगे, अब इसमें मसाले वगैरह डाल देंगे। तो मसाले में मैं यहाँ पे हल्दी भी ले रही हूँ। तो आप सोचेंगे हल्दी क्यों ले रही हूँ। हल्दी एक्चुअली क्या होता है कि एंटी बैक्टीरियल होती है ना, वो बच्चों को बहुत ज़रूरी है हल्दी ने, हल्दी देना सर्दियों के सीज़न में। तो बच्चे ऐसे खाएँगे नहीं, तो आप किसी न किसी तरीके से बच्चों को हल्दी दे दीजिए, दूध में डाल के दे दीजिए या मटर में डाल के दे रही हूँ, खाने में डाल के। बहुत ज़रूरी है बच्चों के पास, मतलब बच्चों मतलब बच्चों के खाने में हल्दी जाए। तो इसलिए मैंने हल्दी ली, आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच रेड चिली पाउडर, थोड़ा सा अमचूर, थोड़ा सा थोड़ा सा धनिया पाउडर लिया है। तो मैं लाल मिर्च पाउडर कम ले रही हूँ क्योंकि बच्चे के लिए बना रही हूँ ना, तो वो मतलब तीखा नहीं खा पाएगी, इसलिए थोड़ा सा कम ले रही हूँ। एट लास्ट हम इसमें डाल देंगे नमक। नमक आप चाहो तो इसमें काला नमक भी ऐड कर सकते हो, इससे इसका टेस्ट और बढ़ जाएगा। तो अब इन सबको मिलाने के बाद दो मिनट और सिकने देंगे ताकि मसाले बहुत अच्छे से सिक जाएँ। फिर इसके बाद हम इनको सर्व कर लेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो मिनट और ढक के रख दिया है। ये जो रेसिपी है बहुत ही आसान है और हेल्दी होते हैं। हरे मटर भी बहुत ज़्यादा हेल्दी होते हैं। तो आप मतलब ये रेसिपी अपने बच्चों के लिए बना सकते हो। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ आप घर पे ट्राई करिए। ट्राई करने के बाद मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको ये चटपटे मसाला मटर कैसे लगे। और रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। ये चैनल सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही फ्री है। प्लीज़ मेरे सपोर्ट के लिए चैनल सब्सक्राइब कीजिए। देखिए यहाँ पे हमारे मटर बन के तैयार हो गए हैं। अब हम इनको गर्मा गर्म सर्व कर लेंगे। और इन्हीं मटर को आप चाहो तो सब्जी में भी डाल सकते हो। अगर आप वर्किंग हैं तो मीन्स आप क्या कर सकते हैं कि मटर को इस तरीके से सेक के फ्रिज में रख लीजिए और दो तीन बार सब्जी में यूज़ कर लीजिए। तो आ, क्योंकि मटर सेकने में थोड़ा सा टाइम लगता है ना, इसलिए आप ऐसा कर सकते हो। तो गाइज़ अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे हो तो प्लीज़ लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye.